नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कंचन भारद्वाज और आप देख रहे हैं मदरहुड मंत्रा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस एपिसोड में हम आपको बताने वाले हैं कि माँ की ऐसी कौन सी गलती होती है जिसके वजह से बच्चे का गर्भ में वजन नहीं बढ़ पाता। ऐसी कौन सी हम गलतियां करते हैं, ऐसे कौन से हम आ, क्या बोलते हैं उसे लूप होल छोड़ देते हैं जिससे कि बच्चा का डेवलपमेंट अच्छा नहीं होता हमारे गर्भ में। चलिए आज इस पर आपसे बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले being a mother, being a pregnant mother, आपको समझना होगा कि आपकी नीड क्या है। जी हाँ, अगर आपको प्रेगनेंसी में कोई प्रॉब्लम हो गई है, जैसे डायबिटीज़, थायराइड या बी पी की कोई प्रॉब्लम हो गई, तो उसके अकॉर्डिंग आपको diet chart रखना है। अगर आपको ये प्रॉब्लम नहीं हुई है तो आप बहुत लकी हैं, तो आप सब कुछ खा सकती हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो भी आपको खाना, जो भी अपना फूड आइटम आपको चुनना है वो बहुत ध्यान से चुनना है। बहुत मदर्स क्या करती हैं, ज़्यादातर बाहर के खाने पे निर्भर रहती हैं। वर्किंग मदर होती हैं तो जंक फूड पे या ऑयली फूड पे या बाहर के प्रिजर्वेटिव प्रोसेस्ड फूड पे निर्भर रहती हैं। तो आपको निर्भर नहीं रहना है, खुद बनाइए। अगर आप नहीं वो कर सकती हैं, नहीं इतना टाइम नहीं है, तो आप मेड रखिए, लेकिन घर का ही खाना खाइए। जी हाँ, आपको घर का खाना खाना है, क्योंकि बाहर के फूड, बाहर का कोई भी आइटम, मैं तो ये बोलूँगी बाहर का आप उस दौरान प्रेगनेंसी में नौ महीने खाना ही छोड़ दीजिए। क्यों? क्योंकि देखिए, बच्चे की डेवलपमेंट, बच्चे को जो न्यूट्रिएंट मिलना चाहिए वो घर के खाने से मिलेगा, ना कि बाहर के खाने से। बच्चे की डेवलपमेंट जो होगी, कैल्शियम चाहिए बच्चे को, प्रोटीन चाहिए बच्चे को, मैग्नीशियम चाहिए, हर तरह के बच्चे को मिनरल्स चाहिए, जो कि आपको घर के खाने में मिलेगा, ना कि बाहर के खाने में। तो इसीलिए आपको घर का खाना ज़रूर खाना है। और अगर आपके पास टाइम नहीं है एज अ वर्किंग मदर, तो आप मेड रखिए, या आप अपनी किसी अगर जॉइंट फैमिली में रहती हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी। अगर आप न्यूक्लियर फैमिली में रहती हैं तो मेड रख सकती हैं, तो मेड ज़रूर रखिए, नहीं तो खुद खाना बनाइए। इतना तो हमें अपने बच्चे के लिए करना ही होगा। जी हाँ, दूसरी चीज़ है कि बच्चे का वज़न नहीं बढ़ पाता अगर आप खाना खाती हैं। मान लीजिए मैंने खाना खाया और मैं तुरंत बाद जब भी, भी कोई भी मील ली और मैं एकदम लेट गई, तो जब खाना ही अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होगा तो बच्चे को कैसे मिलेगा खाना। जी हाँ, आप खाना के खाना खाने के तुरंत बाद एकदम ना लेटिए, थोड़ा सा आप कम करीबन पंद्रह से बीस मिनट की वॉक लीजिए। उसके बाद जब खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा तब आप लेट जाइए, चाहे आप टीवी देखिए, चाहे आप फ़ोन देखिए, तब आप कुछ भी कर सकते हैं। तो आपको खाना डाइजेस्ट करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए खाने के तुरंत बाद ना लेटिए ना बैठिए, थोड़ा सा वॉक कीजिए। तीसरी चीज़ है, अपने हमेशा अपनी जो प्रेगनेंसी में डाइट में ड्राई फ्रूट्स ज़रूर शामिल कीजिए, सीजनल फ्रूट्स ज़रूर शामिल कीजिए, साथ ही हर दो दो घंटे में मील ज़रूर लीजिए। जी हाँ, बाहर की कोई चीज़ नहीं लेनी, मैं तो पहले भी कह चुकी हूँ, अभी भी कह रही हूँ। अगर आप बाहर जाती हैं तो कैरी जो आप बैग में ड्राई फ्रूट ज़रूर कैरी कीजिए, फ्रूट ज़रूर कैरी कीजिए, अपना खाना ज़रूर कैरी कीजिए, हर दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहिए।
चौथी चीज़ है, आपको हरी सब्जियां बहुत खानी है इस पूरी प्रेगनेंसी में। जी हाँ, जो भी सीज़न चल रहा है उस सीज़न की हरी सब्जियां ज़रूर लेनी है। इसके अलावा आपको अपनी डाइट में पनीर ज़रूर लेना है, टोफू ज़रूर लेना है। देखिए, टोफू और पनीर में बहुत अंतर होता है। जी हाँ, टोफू जो होता है वो सोयाबीन का होता है, पनीर जो होता है वो तो दूध दही डेयरी आइटम होता है। तो आपको कैल्शियम प्रोटीन का भी बहुत ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ड्राई फ्रूट्स तो लेने ही हैं अपनी डाइट में। आप कोशिश करें कि अपनी डाइट से कार्ब्स कम करके सब्जियां ज़्यादा बढ़ा दें, दाल की मात्रा ज़्यादा कर दीजिए। दो बाउल दाल आपको ज़रूर लेनी है पूरी पूरे एक दिन में। तो अगर आप दो बाउल लेते हैं तो प्रोटीन की भी आपकी एक बोलते हैं ना एक नीड पूरी होगी। तो आपको ये चीज़ें ज़रूर ध्यान में रखनी है। इसके अलावा आपको थोड़ी बहुत एक्सरसाइज अगर डॉक्टर ने अलाउ किया है तो थोड़ी बहुत एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए ताकि आप फिजिकली फिट रह सकें। और आपको बहुत ही बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है अपनी दवाइयों का। जी हाँ, प्रेगनेंसी में कैल्शियम और आयरन की ज़रूर दवाइयाँ खाइए, इससे भी बेबी का डेवलपमेंट अच्छा होगा। अगर आपके अंदर देखिए कैल्शियम की पूर्ति रहेगी तो बेबी की मसल्स भी अपने आप ही स्ट्रांग होगी, अपने आप ही हेल्दी वेट गेन होगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, बेबी का हेल्दी वेट गेन करना है, ना कि हमें बेबी का मतलब देखिए अनचाहा वेट तो आप आप भी नहीं चाहती कि गेन हो बच्चे का हमारे गर्भ में। तो हेल्दी वेट गेन करना है तो आपको हेल्दी डाइट लेनी पड़ेगी। हेल्दी डाइट का मतलब है घर का खाना। तो ओवरऑल बात यह है कि आपको घर में ही खाना खाना है, घर का ही खाना है, इसीलिए बाहर ना जाए, ना ही ऑयली, ना ही प्रोसेस, ना ही प्रिजर्वेटिव्स, कुछ नहीं लेना, घर का खाना खाना है। फिलहाल के लिए इतना ही।